Hello friends, welcome back to the channel. तो इससे पहले हमने HPU B.Ed का हिमाचल GK वाला सेक्शन कंप्लीट कर लिया, उसकी वीडियो आप देख सकते हो। सेकंड सेक्शन में हम देखेंगे कुछ पॉलिटी के क्वेश्चंस एंड कुछ एजुकेशन से रिलेटेड क्वेश्चन। तो क्वेश्चन नंबर 92 है, the main government body at the tertiary level of education in India is. Bharat में शिक्षा के तृतीयक स्तर पर मुख्य कार्यकारी निकाय सरकारी निकाय है। तो यूजीसी जो है ये तृतीयक स्तर पर सरकारी निकाय है। तो सी करेक्ट आंसर है इसका यूजीसी। क्वेश्चन नंबर 93, अंग्रेजों ने निम्नलिखित में से किस योजना आयोग में 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए सार्वभौमिक मुक्त सार्वभौमिक मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की परिकल्पना की थी? तो जो सर्जेंट योजना आई थी 1944 में, उसके द्वारा ये <clears throat> योजना या आयोग गठित किया गया था, जिसमें छः से चौदह, छः से ग्यारह वर्ष होना था। इधर क्वेश्चन भी गलत है, 6 से 11 वर्ष तक की वहाँ पे बात की गई थी, 6 से 14 नहीं की गई थी। 6 से 11 वर्ष तक के बच्चों के लिए सार्वभौमिक मुफ्त वो अनिवार्य शिक्षा की बात की गई थी सर्जेंट योजना में, जो 1944 में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का मुझे डाउट था तो मैं इसको स्किप कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 95 है, शिक्षा एक महान स्तर है तथा यह आर्थिक और सामाजिक गतिशीलता, समावेशन और फिलिंग द ब्लैंक्स प्राप्त करने के लिए अच्छा साधन है। सामाजिक गतिशीलता, समावेशन और समानता के लिए, इक्वालिटी प्राप्त करने के लिए एक अच्छा साधन है शिक्षा। तो डी करेक्ट आंसर हो जाएगा 95 क्वेश्चन का, इक्वालिटी। क्वेश्चन नंबर 96 यहाँ पूछा गया है, which of the following is apex body in area of teacher education in India. Bharat में शिक्षक शिक्षा के क्षेत्र में निम्नलिखित में से सर्वोच्च निकाय है। तो National Council of Teacher Education NCTE जो है सबसे बड़ा टीचर एजुकेशन की जो अपेक्स बॉडी है NCTE, National Council of Teacher Education, इसका गठन हुआ था 1995 में। ओके, तो इसका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा NCTE। Question number 97, Bharat में सतत विकास के लिए 2030 एजेंडा के लक्ष्य 4 SDG 4 को कब अपनाया गया था? यहाँ से पूछा गया है ये कब अपनाया गया था, तो ये अपनाया गया था 2015 में। बी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, 2015 में इसे अपनाया गया था इन लक्ष्यों को। क्वेश्चन नंबर 98, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एजेंसी ने सक्रिय विश्वविद्यालय की अवधारणा को आगे बढ़ाया? तो इस क्वेश्चन में मुझे लगता है, जो मुझे लगता है वो यूजीसी हो सकता है, मैं श्योर नहीं हूँ, तो इसको आप डाउटफुल रखिएगा। अगर मुझे आंसर में राइट आंसर मिलेगा तो मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा या टेलीग्राम पे भी मैं आपको बता दूंगा। तो मैं अभी तक यूजीसी को टिक कर रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर 99 है, जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम DPEP, district primary education programme DPEP कब स्टार्ट हुआ था? डीपीईपी उन्नीस सौ चौरानवे में स्टार्ट हुआ था, 1994 में। बी सही उत्तर है इसका, 101% सही है, बिल्कुल कोई डाउट नहीं है इसमें। हंड्रेड क्वेश्चन है इंडियन पॉलिटी के क्वेश्चन चले अब। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि भारत में प्रत्यक्ष चुनावों को नियंत्रित करने के लिए एक चुनाव आयोग होगा? तो चुनाव आयोग की बात की गई है आर्टिकल 324 में, अनुच्छेद 324 में बात की गई है प्रत्यक्ष चुनावों की। तो बी करेक्ट आंसर है इसका। अगला क्वेश्चन है, who said man is a political animal? किसने कहा कि एक आदमी जो है एक राजनीतिक प्राणी है? ये कहा था एरिस्टोटल ने। यस, एरिस्टोटल, अरस्तु ने ये कहा था, एरिस्टोटल जी ने कहा जाता है। बी करेक्ट आंसर है इसका, एरिस्टोटल। क्वेश्चन नंबर 102 फिर से पॉलिटी का क्वेश्चन है। भारत को संसदीय लोकतंत्र के रूप में जाना जाता है क्योंकि, इंग्लिश में है India is known as its parliamentary democracy because, ये क्यों जाना जाता है? क्योंकि यह जो है the executive is responsible for parliament. इस बात में यहाँ पे जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी वर्ड यूज़ हुआ है, इससे इस क्वेश्चन का सिनेरियो चेंज होता है, जिससे इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। द एग्जीक्यूटिव जो है वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं पार्लियामेंट के, यानी कि जो कार्यपालिका है वो संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। सी करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, इसमें कोई डाउट नहीं रहना चाहिए, सी ही इसका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर तीन, एक सौ तीन, राज्य में राष्ट्रपति शासन का अर्थ है कि राज्य शासित है। राष्ट्रपति शासन कब लगता है? जब जो राज्य होता है वो वहाँ की सरकार प्रॉपरली वर्क नहीं कर पा रही होती है, वो हैंडल नहीं कर पा रही होती है अपने राज्य को, तो वहाँ राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा। तो वहाँ पे जो शासित किया जाता है राज्य वो राष्ट्रपति के द्वारा ही होता है। ए करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, सीधे राष्ट्रपति द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 104, the national flag was adopted by the constitute assembly of India on, जो भारत का राष्ट्रीय ध्वज है वो भारतीय संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया था? वो 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया था, यानी कि बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को। क्वेश्चन नंबर 105 है, who is the author of the book Freedom Behind Bars? Freedom Behind Bars के पुस्तक जो है उसके लेखक कौन है? किरण बेदी, जो फर्स्ट आईपीएस थी इंडिया की, उनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है, किरण बेदी के द्वारा। ए सही उत्तर हो जाएगा इसका, फ्रीडम बिहाइंड बार्स लिखी गई है किरण बेदी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 106 है, which of the following commission first decentralised the primary education? तो यहाँ कहा गया है कि निम्नलिखित में से किस आयोग ने सबसे पहले प्राथमिक शिक्षा का विकेंद्रीकरण किया? किस आयोग ने सबसे पहले प्राथमिक शिक्षा के ऊपर फोकस किया की बात की गई? तो कोठारी आयोग ने सर्वप्रथम प्राथमिक शिक्षा की बात की थी, प्राइमरी एजुकेशन की बात की थी कोठारी आयोग ने। कोठारी आयोग उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ में जो आया था, सी करेक्ट आंसर है इसका, कोठारी आयोग। इलेक्शन कमीशन इज अ कैसी बॉडी है? इलेक्शन कमीशन चुनाव आयोग क्या है? चुनाव आयोग जो है इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। ए करेक्ट आंसर है इसका, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी, यानी कि जो इलेक्शन कमीशन है इसकी बात हमारे संविधान में लिखी गई है, इसके बाद में अडॉप्ट नहीं किया गया है। क्वेश्चन नंबर 108 है, भारत में नियति उसकी कक्षा में आकार ले रही है, ये किसने ये कहा गया है? ये किसके द्वारा कहा गया है? Dynasty of India is being shaped in her classroom is is stated in, ये किसके द्वारा कहा गया है? तो ये कहा गया है राष्ट्रीय आयोग, जो फर्स्ट एजुकेशन कमीशन था, सी इसका सही उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ छियासठ, इसके द्वारा ये कहा गया था, सी सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 109 है, the member of Rajya Sabha are elected by, again polity का क्वेश्चन था, इंडियन पॉलिटी का, राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं, जो विधानसभा होती है वहाँ के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं उनके उनके द्वारा जो वोट किया जाता है उस पद्धति के द्वारा ये राज्यसभा के सदस्य निर्वाचित होते हैं। सी सही उत्तर हो जाएगा इसका, विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा। क्वेश्चन नंबर 110 है, the first other backward class commission OBC appointed in India is, जो भारत में नियुक्त पहला अन्य पिछड़ा वर्ग आयोग है वो किस कमेटी के द्वारा नियुक्त किया गया? वो किया गया काका कालेकर आयोग द्वारा। सी सही उत्तर हो जाए इसका, काका कालेकर आयोग। जो अदर्स क्वेश्चन बचते हैं टीचिंग एप्टीट्यूड एक्सेट्रा के, उनको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए thank you so much and channel को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, और अगर आपका कोई डाउट है या आपको लगता है कि किसी क्वेश्चन का आंसर कोई और होगा तो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं अपना सुझाव। Thank you.